तो वैसे यहाँ पर ये रहा दोस्तों मेरे पास Realme 9 5G smartphone. आपको मैं इसी स्मार्टफोन की इसी वीडियो में टॉप 60, जी हाँ दोस्तों 60 से ज़्यादा इंटरेस्टिंग औसम कमाल धमाल की फीचर्स आपको बताऊंगा अपने स्मार्टफोन को इंटरेस्टिंग औसम कमाल धमाल तरीके से यूज़ करने के लिए। और ये जो पंच होल में लाइटिंग है ना, यहाँ पर ये कैसे सेट करें आपको ये भी मैं बताया हूँ। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक कर देना और आप चैनल पर नए हैं तो यहाँ पर सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करके रख लेना। तो चलिए दोस्तों, अगर आपको इस फोन में स्क्रीनशॉट लेना है तो थ्री फिंगर को इस तरह से नीचे लेकर आएंगे आप, स्क्रीनशॉट लग जाता है, ये देख सकते हैं। और इसके अलावा वॉल्यूम माइनस बटन और पावर बटन पर आप एक साथ इस तरह से प्रेस करेंगे तो भी स्क्रीनशॉट लग जाता है। ऊपर से लेकर आपको नीचे तक लॉन्ग स्क्रीनशॉट चाहिए इस फोन में, तो सबसे पहले यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेंगे, उसके बाद यहाँ पर स्क्रॉल पर क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको कहाँ तक चाहिए लॉन्ग स्क्रीनशॉट इस तरह से सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ तक चाहिए बस। तो उसके बाद डन पर क्लिक कर देना है, राइट पर क्लिक करेंगे गैलरी में सेव हो जाता है। दोस्तों अगर आप दो दो एप्लीकेशन को एक ही फोन में एक ही वक्त में एक ही स्क्रीन में यूज़ करना चाहते हैं तो एक एप्लीकेशन ओपन करके अभी थ्री फिंगर को ऊपर लेकर जाना है, नीचे एक और स्क्रीन निकल कर आएगा, यहाँ पर आप दूसरा कोई भी एप्लीकेशन ओपन करके यूज़ कर सकते हैं कुछ इस तरह से। और ऊपर वाला एप्लीकेशन आप छोटा करना चाहे, नीचे वाला बड़ा, ये भी आप कर सकते हैं। इस तरह से इसको नीचे छोड़ेंगे चला जाता है। दोस्तों अगर आप मान लो दो दो एप्लीकेशन के बीच में काम कर रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल एक एप्लीकेशन ये है, फॉर एग्जाम्पल दूसरा एप्लीकेशन ये है, आपको उस पहले वाले एप्लीकेशन में जाने के लिए इस मेनू बटन पर डबल क्लिक करना है, इस एप्लीकेशन में आप आ जाते हैं, वापस से इसी पर डबल क्लिक करेंगे, इस एप्लीकेशन में आप आ जाते हैं। अगले फीचर की बात करते हैं दोस्तों, आपको आना है अभी सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद आपको यहाँ पर दिखता होगा सबसे पहले डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस, आपको इस सेटिंग में आना है। आने के बाद आपके यहाँ पर सबसे पहले दिखता है डार्क। आप डार्क को ऑन करेंगे तो पूरा आपका फ़ोन ब्लैक ब्लैक सा हो जाएगा, तो आपकी आंखों को इफेक्ट नहीं पड़ेगा स्क्रीन का, और बैटरी भी कम कंज्यूम होती है। मैं थोड़ी देर के लिए ऑफ करता हूँ, आप इसको एनी टाइम यूज़ करना दोस्तों, आपकी आँख सेफ रहेंगे। इसके अलावा इसके ठीक नीचे और है ऑटो ब्राइटनेस, यहाँ से इसको ऑन करेंगे तो आप धूप में जाते हैं तो ऑटोमेटिक ब्राइटनेस ज़्यादा होगा, और आप अंधेरे में जाते हैं तो ऑटोमेटिक ब्राइटनेस कम ज़्यादा होते रहता है दोस्तों। तो चलिए इसके अलावा यहाँ पर आपको आई कंफर्ट भी मिलता है, आपकी आंख सेफ रहेंगे। इसकी कैपेसिटी को आप बढ़ा भी सकते हैं, थोड़ा इतना करना चाहिए इतना कर सकते हैं, और भी थोड़ा ज़्यादा करना चाहिए ज़्यादा कर सकते हैं। आप ब्राउजिंग वगैरह कर रहे हैं तो इस आई कंफर्ट को यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पर मिलता है ऑटो रोटेट, इसको ऑन करेंगे तो जैसे आप रोटेट करेंगे फ़ोन को तो पूरा स्क्रीन आपका उसी तरह रोटेट हो जाता है, इसको यूज़ करना चाहिए कर लेना। इसके अलावा यहाँ पर है ऑटो स्क्रीन ऑफ, मतलब आप फ़ोन को इस तरह से रखा है, लॉक बटन आपने नहीं दबाया, एग्जाम्पल आपने यहाँ पर एक मिनट कर लिया तो आपने इस तरह से फ़ोन रख दिए तो एक मिनट के बाद में डिस्प्ले आपका ऑफ हो जाता है। इसके अलावा यहाँ पर स्क्रीन कलर टेम्परेचर यहाँ से वार्म कर सकते हैं, डिफॉल्ट कर सकते हैं, कूल कर सकते हैं, आपको जो अच्छा लगे कर लेना। चलिए इसके बाद यहाँ पर दोस्तों और इसको भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर फॉन्ट एंड डिस्प्ले साइज है, ये कमाल का है, आपको मैं बताऊंगा। अगर आपकी आंख कमज़ोर है, आपको ठीक से नहीं दिखता है, तो यहाँ से आप अपने फॉन्ट्स को बड़े कर सकते हैं। ये देख सकते हैं मैंने बड़े कर लिया है, तो कितने बड़े हो चुके हैं अपने फॉन्ट्स। वापस इसको छोटे करना चाहे छोटे कर सकते हैं। और यहाँ पर डिस्प्ले साइज को भी बड़ा कर सकते हैं। ये बटन्स और ये जो नोटिफिकेशन पैनल में आइकन्स है ना, ये बड़े हो जाएंगे। यहाँ से इसको आप बड़ा करेंगे तो आपको जो अच्छा लगे कर लेना। इसके अलावा आप यहाँ पर मोड में आना है, आने के बाद यहाँ पर है स्क्रीन कलर मोड, यहाँ से आप विविड कर सकते हैं, नहीं तो जेंटल कर सकते हैं। यहाँ पर ये देख लीजिए। और इसके बाद बैक आने के बाद यहाँ पर है स्क्रीन रिफ्रेश रेट, आप इसमें मैक्सिमम 90 हर्ट्ज तक स्क्रीन रिफ्रेश रेट रख सकते हैं। आपने 90 हर्ट्ज कर लिया तो आपका फ़ोन स्मूथ चलता है। इसके बाद एक और स्टेप बैक आते हैं। बैक आने के बाद में आपको यहाँ पर दिखता है वॉलपेपर्स, आपको आना है सेटिंग में, एग्री एंड कंटिन्यू कर लेना है। अगर आप पहली बार आए तो अलाउ कर लेना, अगर आप पहली बार आए हैं तो। अगर आपको लॉक या होम स्क्रीन पर अपना गैलरी का फोटो सेलेक्ट करके रखना है तो लोकल एल्बम्स पर क्लिक करके यहाँ पर एग्री करेंगे तो यहाँ से आप आ जाते हैं अपने गैलरी में, तो यहाँ से आप अपना फोटो सेलेक्ट करके रख सकते हैं। नहीं तो आप स्टेटिक वॉलपेपर्स, आपको यहाँ पर जो वॉलपेपर अच्छा लगे उसको अप्लाई कर सकते हैं। नहीं तो आप यहाँ पर लाइव लाइव वॉलपेपर भी आपको यहाँ पर मिलते हैं, जो लाइव वॉलपेपर आपको अच्छा लगता है उसको आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों उसके बाद आपको क्या करना है, इस फोन में आना है, अगली फीचर की बात करने के लिए इस थ्री डॉट पर क्लिक करके सेटिंग्स में आना है। यहाँ पर है कॉलर आईडी एंड स्पैम, इन दोनों सेटिंग्स को ऑन करना। आपको जो भी फेक कॉल वगैरह आते हैं तो आपको पता चलेगा, स्पैम कॉल वगैरह जो भी कॉल आते हैं वेरीफाई होकर आएंगे। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर दिखता होगा ब्लॉकेड नंबर्स, आपको इस सेटिंग में आना है, अननोन, इसको ऑन करेंगे तो जो नंबर आपके फ़ोन में सेव नहीं है उस नंबर से आपको कॉल ही नहीं आएगा। और यहाँ से इसको बंद करके कोई भी नंबर को आप ब्लॉक करना चाहे तो यहाँ पर ऐड ए फोन नंबर पर क्लिक करके यहाँ पर जो नंबर डायल करके आप ब्लॉक पर क्लिक करेंगे वो नंबर ब्लैक लिस्ट में पड़ जाएगा। यहाँ से इस तरह से इसको निकाल भी सकते हैं। एक स्टेप बैक आने के बाद यहाँ पर है कॉलिंग अकाउंट्स, आपको इस सेटिंग में आना है। यहाँ पर दोस्तों फ्लैश ऑन कॉल, इसको ऑन करेंगे तो जो आपको कॉल आता है तो जो पीछे फ्लैशलाइट है वो लगेगी। इसके बाद आपको यहाँ पर दिखता होगा ऑटो आंसर, आपको इस सेटिंग में आना है, यहाँ से इसको ऑन करना है। डिले ऑटो आंसर यहाँ से आप मैक्सिमम टेन सेकंड्स कर सकते हैं। मान लो ब्लूटूथ कनेक्ट है, आपको कॉल आता है तो दस सेकंड्स के बाद में ऑटोमेटिक कॉल रिसीव हो जाता है। बैक आने के बाद यहाँ पर है vibrate when call is answer ended, ये ऑफ है तो यहाँ से इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आप किसी को कॉल करते हैं तो जैसे वो कॉल रिसीव कर लेता है तो आपका फोन वाइब्रेट हो जाता है और आप कॉल पर बात कर रहे हैं तो जैसे कॉल कट हो जाता है तो भी आपका स्मार्टफोन वाइब्रेट हो जाता है। बैक आते हैं, आपको यहाँ पर दिखता होगा और डिस्प्ले ऑप्शंस, आपको इस सेटिंग में आना है। तीसरे नंबर पर है चूज थीम, यहाँ से हम इसको करेंगे डार्क तो ये फोन वाला एप्लीकेशन डार्क मोड में कन्वर्ट हो जाता है, बाकी सब कुछ तो ये लाइट मोड है। चलिए दोस्तों बैक आते हैं, यहाँ पर आपको दिखता होगा और एकदम लास्ट में यहाँ पर है फ्लिप टू साइलेंस, यहाँ पर इस सेटिंग में आना है, यहाँ से इसको ऑन करेंगे। अब मान लो आपको कॉल आता है, आप कॉल रिसीव नहीं करना चाहते, फ्लिप कर देना फोन को, रिंगटोन बजना बंद हो जाएगा लेकिन कॉल तो आता ही रहेगा। यहाँ पर नेक्स्ट फीचर की बात करने के लिए दोस्तों आते हैं सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद आपको यहाँ पर आना है भी, आपको इस सेटिंग में आना है। यहाँ पर इस सेटिंग में आपको कमाल के फीचर्स मिलते हैं, अलाउ कर लेना है। और यहाँ पर सबसे पहले आपको थीम्स मिलते हैं दोस्तों, एक एक्स्ट्रा थीम इसमें अवेलेबल है, आपको ये अच्छा लगे ये रख सकते हैं, नहीं तो जो डिफ़ॉल्ट वही है वो यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आप और भी स्टाइलिश वाले चाहिए तो डाउनलोड करके रख सकते हैं। बैक आने के बाद यहाँ पर आइकन स्टाइल, यहाँ से आप आइकन के स्टाइल्स को चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर ये देख लीजिए दोस्तों, और यहाँ पर कस्टम पर क्लिक करके अपने हिसाब से आपको जो अच्छा लगे स्टाइल उसको आप अप्लाई कर सकते हैं। बैक आने के बाद यहाँ पर ऐप लेआउट को भी अपने हिसाब से आप कर सकते हैं दोस्तों, ये देख लीजिए, आपको जो अच्छा लगे कर लेना। बैक आते हैं, यहाँ पर कलर्स, मतलब यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल में हमने यहाँ पर जो भी ऑन किया है ये इस तरह से दिख रहा है ना ब्लू कलर में, तो यहाँ पर इसका कलर हम चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर मैं कर लूँगा ग्रीन, अप्लाई करूँगा तो ये देख सकते हैं ब्लू जाकर अभी ग्रीन हो चुके हैं। बैक आने के बाद यहाँ पर और नोटिफिकेशन ड्राइवर है, यहाँ पर ये जो नोटिफिकेशन पैनल में जो आइकन्स है ना इसका स्टाइल यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं, जो आपको स्टाइल अच्छा लगे उसको अप्लाई कर लेना। बैक आते हैं, इसके बाद आपको और आना है दोस्तों वापस सेटिंग में, आपके यहाँ पर दिखता होगा अभी साउंड एंड वाइब्रेशन, आपको इस सेटिंग में आना है। वाइब्रेट ऑन रिंग ये ऑफ है तो यहाँ से इसको ऑन करेंगे। अब मान लो आपको कॉल आता है तो आपका फोन वाइब्रेट भी हो जाता है। नीचे आने के बाद यहाँ पर वॉल्यूम बटन फंक्शन, यहाँ पर आप मीडिया वॉल्यूम कर सकते हैं, रिंगटोन वॉल्यूम भी आप कर सकते हैं। आपने मीडिया वॉल्यूम कर लिया तो वॉल्यूम बटन पर क्लिक करने के बाद डायरेक्ट यहाँ से मीडिया वॉल्यूम ज़्यादा होता है, और यहाँ पर रिंगटोन वॉल्यूम करेंगे तो डायरेक्ट रिंगटोन वॉल्यूम ज़्यादा होता है। आप रिंगटोन वॉल्यूम कर लेना क्योंकि आप वॉल्यूम माइनस बटन पर लॉन्ग प्रेस करके अपने स्मार्टफोन को साइलेंट कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर इसी नोटिफिकेशन मतलब इसी साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग में आकर नीचे आएंगे, यहाँ पर मोर साउंड्स एंड हैप्टिक्स आपको इस सेटिंग में आना है। ये जो सारे साउंड्स है ना सबको ऑफ करना है, सबको ऑफ करेंगे तो आपके फोन की बैटरी बैकअप ज़्यादा देगी दोस्तों। कैसे आपको मैं बताऊंगा। अब मान लो आप इन सारे सेटिंग्स को ऑन कर लिया तो स्क्रीनशॉट लेने के बाद, टच करने के बाद, लॉक करने के बाद, अनलॉक करने के बाद, डायल पैड में डायल करने के बाद बार बार स्पीकर से साउंड आता है, वहां से एक्स्ट्रा बैटरी कंज्यूम होती है। आप इन सारे सेटिंग्स को ऑफ कर लिया तो बार बार स्पीकर ऑन नहीं होगा, वहां से एक्स्ट्रा बैटरी कंज्यूम नहीं होगी। इसके बाद यहाँ पर है हैप्टिक्स, मतलब ये back button, home button, menu button पर क्लिक करने के बाद आपका फोन वाइब्रेट होना चाहिए तो यहाँ से इसको ऑन कर सकते हैं। मैं तो ऑफ कर लेता हूँ क्योंकि ये भी बैटरी कंज्यूम कर लेता है। अगले फीचर की बात करने के लिए दोस्तों आएंगे वापस सेटिंग में, आपके यहाँ पर दिखता होगा अभी नोटिफिकेशंस एंड स्टेटस बार, आपको इस सेटिंग में आना है। यहाँ पर display data usage in notification drawer ये ऑफ है तो यहाँ से इसको ऑन करेंगे तो आज सुबह से लेकर अभी तक आपने कितना डेटा यूज किया है, कितने एमबी यूज किया है, यहाँ पर आपको ऊपर बताएगा। इसके बाद यहाँ पर pull down on lock screen to access notification drawer ये ऑफ है तो यहाँ से इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आप लॉक करके रखें फोन को तो कोई भी ऐप से आपको नोटिफिकेशन आता है तो यहाँ पर इस तरह से पुल डाउन करके पूरा मैसेज ही देख सकते हैं लॉक स्क्रीन से ही। इसके बाद यहाँ पर मैनेज नोटिफिकेशन में आएंगे, यहाँ पर लॉक स्क्रीन नोटिफिकेशन है, यहाँ पर हम करेंगे दोस्तों do not show करेंगे तो कोई भी ऐप से आपको नोटिफिकेशन आता है तो यहाँ पर लॉक स्क्रीन पर कुछ भी नहीं बताएगा, पूरा नीट क्लीन बताएगा। आप यहाँ पर कर सकते हैं इसको डिस्प्ले टाइटल एंड बॉडी करेंगे तो कोई भी ऐप से आपको नोटिफिकेशन आता है तो इस तरह से यहाँ पर बताएगा दोस्तों। चलिए इसके बाद आपको उसके ठीक नीचे एक और फीचर मिलता है बैड्स बोलकर। यहाँ पर दोस्तों नंबर डॉट है और do not show है, और नंबर और डॉट दोनों है। आप यहाँ पर do not show करेंगे तो कोई भी ऐप से आपको नोटिफिकेशन आता है तो उस ऐप के ऊपर कुछ भी नहीं बताएगा। आप डॉट करेंगे तो एक डॉट बताएगा, आप नंबर करेंगे तो कितने आपको नोटिफिकेशन आए हैं क्वांटिटी बताएगा। इसके बाद यहाँ पर आप नंबर और डॉट करेंगे तो दोनों बताएगा। इसके बाद यहाँ पर उसके ठीक नीचे एक और फीचर है बबल्स, यहाँ से इसको ऑन करेंगे तो जैसे आपने देखा होगा फेसबुक मैसेंजर एक बबल आता है, क्लिक करने के बाद चैट ओपन होता है, वापस से क्लिक करने के बाद चैट क्लोज होता है। ऐसे ये फीचर्स आप यूज कर सकते हैं इसको ऑन करके अदर मैसेंजर्स को। इसके अलावा यहाँ पर नीचे आने के बाद यहाँ पर सारे एप्लीकेशंस आपको दिखते हैं, कौन से ऐप से नोटिफिकेशन आने के बाद यहाँ पर ऊपर उसका नोटिफिकेशन नहीं आना चाहिए। एग्जाम्पल मैं यहाँ पर कर लेता हूँ क्रोम को, क्योंकि क्रोम से बहुत सारे नोटिफिकेशन आते हैं ना, तो यहाँ पर क्या करेंगे इसको बंद करेंगे। अब बंद कर लिया तो क्रोम से हमको कोई भी यहाँ पर नोटिफिकेशन ही नहीं आएगा। चलिए बैक आते हैं और आपके यहाँ पर दिखता होगा और show battery percentage on status bar, यहाँ पर आप इंसर्ट करेंगे तो बैटरी के बॉक्स के अंदर बैटरी परसेंटेज बताएगी, आप आउटसाइड करेंगे तो बैटरी बॉक्स अलग परसेंटेज अलग इस तरह से बताएगा। इसके बाद यहाँ पर है और रियल टाइम नेटवर्क स्पीड, इसको ऑन करेंगे तो जो आप इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं तो आपकी इंटरनेट की स्पीड कितनी है, कितने एमबीपीएस कितने केबीपीएस यहाँ पर आपको ऊपर बताएगा। अगले फीचर की बात करने के लिए दोस्तों आते हैं वापस से सेटिंग में, आपको यहाँ पर आना है और इस तरह से नीचे प्राइवेसी सेटिंग में आपको आना है। यहाँ पर ऐप लॉक पर क्लिक करके यहाँ से आप ऐप लॉक भी सेट करके रख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर हाइड ऐप्स, मतलब यहाँ से आप एप्लीकेशंस को हाइड भी कर सकते हैं। यहाँ पर पैटर्न पिन पासवर्ड जो रखना चाहिए रख लेना, ऐप लॉक जैसे रखते हैं उसी तरह आप ये सेट कर लेना। उसके बाद यहाँ पर हाई वगैरह कुछ भी डालेंगे चलेगा। फेसबुक को हाइड कर लेता हूँ, यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पर सेटिंग पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको डायल करना है hash zero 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 hash dial करना है, राइट पर क्लिक कर देना है। चार सेकंड यहाँ पर आपको वेट करना है दोस्तों। आ, हम यहाँ पर डन करेंगे चार सेकंड वेट करके। उसके बाद आपको अभी फेसबुक नहीं मिलेगा। आपको फेसबुक यूज करना है तो डायल पैड में आना है, यहाँ पर आपको डायल करना है दोस्तों वही hash zero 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 hash dial कर देना है, वो यहाँ पर एप्लीकेशंस आ जाएंगे जो आपने हाइड किया था। अगले फीचर की बात करने के लिए आते हैं सेटिंग में, आपको उसी प्राइवेसी सेटिंग में आना है। यहाँ पर प्राइवेट सेव पर क्लिक करके अपना इंपॉर्टेंट जो डेटा होता है ना यहाँ पर आप छुपा कर रख सकते हैं, ऑडियो वीडियो डॉक्यूमेंट्स वगैरह सब कुछ आप यहाँ पर छुपा कर रख सकते हैं, इमेजेस वगैरह भी तो ये रख लेना, गैलरी में फाइल में शो नहीं होंगे यहाँ पर जो आप छुपाएंगे। चलिए बैक आते हैं, एक और स्टेप बैक आते हैं। यहाँ पर सिक्योरिटी है, यहाँ पर फाइंड my device है, ये ऑफ है तो यहाँ से इसको ऑन करके रखना दोस्तों। अगर आपका फोन घूम जाता है तो आप ट्रैक कर पाएंगे अपने स्मार्टफोन को। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको आना है कन्वीनियंस टूल सेटिंग में। आने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपको दिखता है जेस्टर एंड मोशन, आपको इस सेटिंग में आना है, अलो कर लेना है, एक और बार अलो कर लेना है। स्क्रीन ऑफ जेस्टर से यहाँ से इसको ऑन कर लेना है। यहाँ पर सबसे पहले double tap to turn on screen, इसको ऑन कर लेना है। अब मान लो आप लॉक करके रखें फोन को तो डबल टैप करेंगे स्क्रीन ऑन हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर उसी के ठीक नीचे यहाँ पर ड्रॉ ड्रॉ ओ ड्रॉ we है, इन दोनों सेटिंग्स को ऑन कर लेना। ये क्या है आपको बताऊंगा। अब मान लो आप लॉक करके रखें फोन को, तो आपको अभी यूज़ करना है दोस्तों फ्लैश लाइट, तो we dial करना ऑफ स्क्रीन से ही, तो ये फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है। इसके अलावा यहाँ पर आपको कैमरा ओपन करना तो ओ डायल करना ऑफ स्क्रीन से ही, तो ये कैमरा ऐप ओपन हो जाता है। चलिए सेटिंग में आएंगे और आपको इसी कन्वीनियंस टूल सेटिंग में आना है। यहाँ पर आपको नेविगेशन इस सेटिंग में आना है। ये बटन्स को आप हाइड करना चाहते हैं तो यहाँ पर कर लेना, swipe gesture from both side कर लेंगे तो बटन्स हाइड हो जाएंगे। आपको बैक आना तो यहाँ से आ सकते हैं, यहाँ से भी आप बैक आ सकते हैं। और होम बटन पर क्लिक करना तो नीचे से बस इतना करना। रिसेंट टास्क रिमूव कर लेंगे करने के लिए नीचे से यहाँ से आप रिसेंट टास्क को भी रिमूव कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए दोस्तों आते हैं वापस इस सेटिंग में और आपको यहाँ पर आना है अभी और इसी कन्वीनियंस टूल सेटिंग में आना है। यहाँ पर दोस्तों स्मार्ट साइड बार, यहाँ से इसको ऑन कर लेना है। ऑन करेंगे तो यहाँ पर एक साइड बार निकल कर आएगा। इस तरह से स्लाइड करेंगे तो यहाँ से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं और यहाँ पर प्लस पर क्लिक करके अपने मनपसंद के एप्लीकेशन आप यहाँ पर ऐड करके रख सकते हैं। आपने जो एप्लीकेशन को ज्यादा यूज करते हैं उन एप्लीकेशन को सेलेक्ट करके रख लेना आएगा। स्लाइड करेंगे तो यहाँ पर वो एप्लीकेशन आ जाएंगे। चलिए दोस्तों बैक आते हैं और एक बैक आते हैं, आपको यहाँ पर दिखता होगा और ऐप मैनेजमेंट आपको इस सेटिंग में आना है। ऐप क्लोनर है, यहाँ से आपको जो एप्लीकेशंस दिखेंगे यहाँ पर उन एप्लीकेशंस को आप डुअल कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए इस नोटिफिकेशन पैनल में आएंगे। आने के बाद यहाँ पर है दोस्तों, और आप वाईफाई और हॉटस्पॉट दोनों एक साथ यूज़ कर सकते हैं। अपने वाईफाई का डेटा आप हॉटस्पॉट के जरिए थोड़ा सा शेयर कर सकते हैं किसी को भी विदाउट पासवर्ड डाले दूसरे स्मार्टफोन में। इसके बाद यहाँ पर और इस तरह से स्लाइड करेंगे तो यहाँ पर आपको कोई फीचर नहीं मिल रहा है तो यहाँ पर पेंसिल पर क्लिक कर लेना। आपको क्या करना है, इसको ऊपर ले लेना है। यहाँ पर स्विच डेटा है, डेटा सिम है, इसको ले लेंगे ऊपर। इसके अलावा वन हंड्रेड है, इसको ले लेंगे ऊपर। स्क्रीनशॉट यहाँ से भी ले सकते हैं, इसको यूज़ करना चाहे तो ले सकते हैं। फोकस मोड है, इसको भी ले लेंगे ऊपर। इसके बाद यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग है, इसको भी ले लेंगे ऊपर। और बेड टाइम मोड है, इसको भी ले लेंगे ऊपर। तो चलिए यहाँ पर आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना चाहे तो आप इस पर क्लिक करके स्क्रीन रिकॉर्डिंग यहाँ से आप कर सकते हैं, एक्स्ट्रा ऐप लेने की जरूरत नहीं। चलिए इसके बाद यहाँ पर आपको मिलता है बेड टाइम मोड, मतलब आप सोते वक्त इसको ऑन करेंगे तो आपको कॉल मैसेज कुछ भी आए आपको पता ही नहीं चलेगा। तो चलिए और इसके बाद में और है वन हंड्रेड, मतलब इतना छोटा सा करके आप अपने फ़ोन को यूज़ कर सकते हैं, ये आप यहाँ पर देख लीजिए। तो चलिए दोस्तों इसके बाद यहाँ पर लॉन्ग टैप करते हैं होम स्क्रीन पर और आ, इसके ऊपर क्लिक करेंगे एरो मार्क के ऊपर। यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक करके आप यहाँ पर ये इफेक्ट्स भी चेंज कर सकते हैं जो आपको इफेक्ट अच्छा लगे। चलिए दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आते हैं नेक्स्ट फीचर की बात करने के लिए। लॉन्ग टैप करते हैं होम स्क्रीन पर, इस एरो मार्क पर क्लिक करके मोर में आएंगे। यहाँ पर होम स्क्रीन मोड है, यहाँ पर आप सिंपल मोड भी कर सकते हैं, स्टैंडर्ड कर सकते हैं, ड्रावर कर सकते हैं, आपको जो अच्छा लगे कर लेना। आप ड्रावर मोड करेंगे तो इस तरह से स्वाइप अप करने के बाद एप्लीकेशन आते हैं, स्टैंडर्ड करेंगे तो इस तरह से स्वाइप अप करने के बाद नहीं आएंगे एप्लीकेशन, सारे एप्लीकेशन आपको यहाँ पर इस तरह से होम स्क्रीन पर ही मिलेंगे। और चलिए लॉन्ग टैप करके आते हैं और अगले फीचर की बात करने के लिए सेटिंग में display keyboard when entering app drawer, इसको ऑन करेंगे तो अब जैसे ऐप ड्रावर ओपन करते हैं तो डायरेक्ट कीबोर्ड आता है दोस्तों। आप यहाँ पर एप्लीकेशन को सर्च करके ओपन करके यूज़ कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए लॉन्ग टैप करके आएंगे मोर में और नीचे यहाँ पर है आइकन पुल डाउन जेस्टर, यहाँ से इसको ऑन करेंगे तो मान लो आप एक हाथ से फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो ये उंगली यहाँ पर नहीं जाएंगे ना, एक हाथ से फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो उस वक्त क्या करेंगे, नीचे से यहाँ पर लॉन्ग टैप करके इस तरह से उस ऐप के ऊपर छोड़ेंगे उंगली तो एप्लीकेशन ओपन हो जाता है। लॉन्ग टैप करते हैं होम स्क्रीन पर एरो मार्क के ऊपर क्लिक करके मोर में आते हैं। यहाँ पर दोस्तों नीचे आना है लॉक होम स्क्रीन, इसको ऑन करेंगे तो जो होम स्क्रीन वाले एप्लीकेशन हैं उसी जगह लॉक हो जाएंगे, अपनी अपनी जगह से हिलेंगे ही नहीं, ये आप देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर लॉन्ग टैप करके आते हैं मोर में एरो मार्क के ऊपर क्लिक करके सेटिंग में यहाँ पर है swipe down on home screen, ये सर्च है, आपको कर लेना है नोटिफिकेशन टावर। आपको अभी नोटिफिकेशन पैनल निकालना है तो ऊपर से खींचने की जरूरत नहीं, नीचे से बस इतना करेंगे निकल कर आएगा। अगले फीचर की बात करने के लिए लॉन्ग टैप करके यहाँ पर एरो मार्क के ऊपर क्लिक करके मोर में आते हैं। यहाँ पर नीचे आना है, ये देख सकते हैं आप ऐप सजेशन, इसमें शो ऐप सजेशन, इसको ऑन करेंगे तो आप जो एप्लीकेशन ज़्यादा यूज़ करते हैं यहाँ पर आपको सजेशन करेंगे वो एप्लीकेशन यूज़ कर लीजिए बोलकर। लॉन्ग टैप करके आएंगे दोस्तों सेम सेटिंग में और आपके यहाँ पर आना है नीचे add apps to home screen, इसको ऑन करेंगे तो जो आप नया एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेते हैं प्ले स्टोर से तो वो होम स्क्रीन पर आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर नीचे यहाँ पर है डबल टैप टू लॉक, इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो लॉक करके रखना है फोन को, डबल टैप करना है, लॉक हो जाता है। तो चलिए यहाँ पर और बात करते हैं जो पाँच में लाइटिंग है ना, ये लाइटिंग कैसे सेट करें आपको मैं बताऊंगा। ये आ, सबसे पहले आपको क्या करना है, क्रोम ओपन करना है। ओपन करके आपको यहाँ पर सर्च करना है दोस्तों रिंग रिंग ए पी के सर्च करना है। ये रहा रिंग रिंग ए पी के सर्च करके इसको डाउनलोड कर लेना है। अभी तो फिलहाल इसमें इंटरनेट नहीं है, नहीं तो मैं आपको करके बता देता। आपको बस इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पर ये रहा वो एप्लीकेशन। अगर आप बैंकिंग करते हैं या कुछ भी इंपॉर्टेंट डेटा वगैरह रखते हैं अपने फ़ोन में तो इसको मत यूज़ करना दोस्तों, क्योंकि ये सिक्योर है या कैसा है पता नहीं, ये गूगल प्ले स्टोर में आपको नहीं मिलेगा, इसलिए आपको मैं बता रहा हूँ। तो आप फिर भी यूज़ करना ही चाहते हैं तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर क्लिक करके सारे परमिशन वगैरह देना है, अलाउ वगैरह करना है। तो ये सब कुछ परमिशन देकर आएंगे आप इस तरह से इस पेज में। तो ये ऑफ रहता है तो यहाँ से सबसे पहले इसको ऑन करना है। ऑन करेंगे तो यहाँ पर इसके साइज को यहाँ से आप छोटा बड़ा करके रख सकते हैं। और यहाँ पर यह रहा दोस्तों ये कंट्रोलर है, इस कंट्रोलर से आप अपने कैमरा के पास लेकर जा सकते हैं इस रिंग को। नीचे आने के बाद यहाँ पर इसकी थिकनेस को कम कर सकते हैं और ज़्यादा कर सकते हैं। और इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पर यह होता है दोस्तों सेगमेंट कलर होता है, और सेगमेंट कलर आपने कर लिया तो अब मान लो आपको ये कलर सेट करके रखना है तो इस कोड को क्या करना है, अभी कॉपी करना है। कॉपी कर लेंगे इस कोड को। उसके बाद आपके यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पर इस कोड को पेस्ट कर देना है। तो चलिए यहाँ पर पेस्ट कर दिया, ये रहा पेस्ट कर दिया, ओके कर देना है। और यहाँ भी दो कलर दिख रहे हैं ना, तो यहाँ पर उसके बाद क्या करेंगे, इसके ऊपर क्लिक करके सिंगल कलर करके इसके ऊपर क्लिक करके प्रीसेट के ऊपर क्लिक करके इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पर ग्रीन सेलेक्ट करेंगे, ओके करेंगे तो ये देख सकते हैं भी ग्रीन कलर ये सेट हो चुका है। इस तरह ये था दोस्तों वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट्स में आप बता सकते हैं। इसी वीडियो में मैंने आपको 60 से ज़्यादा tips and tricks hidden features आपको बता दिया। अगर आप इस स्मार्टफोन के top fifty plus tips and tricks hidden features वाला वीडियो देखना चाहते हैं तो उस वीडियो की लिंक आपको इस वीडियो के नीचे मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, नहीं तो यहाँ पर क्लिक कर लीजिए, यहाँ पर आपको वीडियो दिख रहा होगा।